Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो पेपर चल रहा है हमारे पास एडुकार्ट सीरीज़ का क्वेश्चन SAMPLE PAPER NUMBER 9 है और SAMPLE PAPER NUMBER 9 में जो डाउट डिस्कस करेंगे यहाँ पे देखिए, तो पहला क्वेश्चन जो डाउट आया है बच्चों को वो है क्वेश्चन नंबर 27। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27 का क्या क्या पार्ट है, तीनों पार्ट को वन बाई वन हम डिस्कस करेंगे। Okay, in the figure chord AB subtend angle 60 degree at the center O of the circle of radius 3.5 centimeter. Find the length of the arc APB. तो सबसे पहले आपको length of the arc APB निकालना है। तो ये आपके पास सेंटर है, आपको length of the arc APB निकालना है। तो सो सिंपल फार्मूला लगा दीजिए लेंथ ऑफ द आर्क का कितना होता है formula, 2 pi r into theta by 360। Okay, formula आता है सभी को ना? यस। 27, यस। ये देखिए, तो पहला वाला जो पार्ट है, पहला जो आएगा फॉर्मूला आपके पास length of the arc APB is equal to 2 pi r into theta upon 360। Done, 1 marks दे दीजिए। अब इसके बाद दूसरे पार्ट में निकाला गया है एरिया ऑफ द सेक्टर। दूसरे पार्ट में क्या बोला गया है, area of the sector. So ये भी बहुत ईजी है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, डायरेक्टली इसका फॉर्मूला होता है pi r square into theta by 360। So pi r square theta by 360, ये हो गया दूसरा पार्ट, डन। अब तीसरे पार्ट में आपको बोला गया है area of the minor segment. तो बच्चों जब मैंने आपको बताया था माइनर सेगमेंट का एरिया किस तरीके से निकालना पड़ता है, अगर आप इस पूरे सेक्टर में से इस ट्रायंगल को रिमूव कर देंगे, इस ट्रायंगल को क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे, तो क्या बनता था फॉर्मूला सेगमेंट का, ये सेगमेंट निकल आता था area of the segment equal to area of the sector minus area of the triangle. तो area of the sector minus area of the triangle, तो सेक्टर का एरिया तो आपने ये निकाल रखा है, तो ये देखो ये रख दिया 77/12, और एरिया ऑफ द ट्रायंगल, अब ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालोगे, देखो मजे की बात ये है कि यहाँ पर ये एंगल कितने दिया गया है 60 डिग्री, और आपको पता है कि ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो अपोजिट एंगल अपोजिट साइड के क्या होते हैं, इक्वल। तो इसको मान लो थीटा, ये भी मान लो थीटा, तो कंडीशन क्या लग जाएगी, theta plus 60 plus theta is equal to 180 degree. इसी को लेके आप लोग परेशान हुए थे कि सर ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालें, है ना। <clears throat> तो 2 theta plus 60 equals to 180, so 2 theta is equal to कितना हो गया 120, so theta is equal to कितने डिग्री, 60 डिग्री। अरे वाह, मतलब ये कौन सा ट्रायंगल है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, 60 ये भी है, 60 ये भी है, 60 ये भी है। और इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया कितना होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है under root three by four into A का स्क्वायर, साइड का स्क्वायर, और साइड क्या है इसकी, रेडियस है, तो थ्री बाई फोर इंटू ए की जगह आर लगा सकते हो आप, क्योंकि इसकी साइड क्या है, रेडियस है। तो देखिए एरिया ऑफ द सेक्टर ये पुट कर दिया, minus three by four into side का स्क्वायर, साइड क्या है बेटा इसकी 3.5, तो 3.5 का होल स्क्वायर सॉल्व कर दिया और इसको सॉल्व करके इस तरीके से आ जाएगा, बोलो बन जाएगा।
इसका और वाला कर दें। ये सी तो क्लियर है ना अच्छे से?
नहीं सर सी को सॉल्व कर दीजिए एक बार।
<clears throat> अच्छा ये सॉल्व कर दूं पूरा, ओके नो प्रॉब्लम बेटा, चलो सॉल्व कर देते भाई अपन इसको।
हाँ हाँ।
सेवेंटी सेवन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है ना, minus root three, root three कितना होता है बेटा, वन पॉइंट सेवन होता है ना। देखो रूट थ्री की वैल्यू आपको हो सकता है क्वेश्चन पेपर में भी दी गई हो, वन पॉइंट सेवन थ्री टू। जरा देख लेते हैं रूट थ्री की वैल्यू दी है कि नहीं दी है। लो दी है वन पॉइंट सेवन थ्री, खुद ही दे रखा है कि आपको वन पॉइंट सेवन थ्री पुट करना है, तो फिर हमको वन पॉइंट सेवन थ्री ही पुट करना पड़ेगा। तो लो हम वैल्यू पुट करते हैं रूट थ्री की value one point seven three multiplied by three point five का स्क्वायर। देखो बच्चों, तो थ्री पॉइंट फाइव एक बार, थ्री पॉइंट फाइव दो बार, और डिवाइड में कितना है फोर, ठीक। Seventy seven upon twelve minus one point seven three को यदि आप चाहो तो वन पॉइंट सेवन भी ले सकते हो, कोई बुराई नहीं है। वन पॉइंट सेवन थ्री इंटू बेटा इसको लिखो थर्टी फाइव इंटू इसको लिखो थर्टी फाइव, ओके। थर्टी फाइव कैसे हो गया, थ्री पॉइंट फाइव है, ब्रेक करोगे थर्टी फाइव ऊपर, नीचे बचेगा दस, तो नीचे भी दस, इधर भी दस, और इधर पे कितना है फोर। चलो काटो, <clears throat> पाँच से कटेगा, पाँच से दो बार दस, पाँच से सात बार पैंतीस, फाइव टू जा टेन, फाइव सेवन जा thirty five. Okay, so now what we have, we have seventy seven upon twelve minus one point seven three multiply by seven seven जा forty nine divided by four into two into two, four two जा एट, एट टू जा सिक्सटीन। ओके, <clears throat> ये आ चुका है। अब इसको और ज़्यादा आपको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। आ, देखो यहाँ पे इसने आंसर फिफ्टी थ्री बाई टेन ला दिया है। ज़रूरी नहीं है कि आपका आंसर यहाँ पे फिफ्टी थ्री बाई टेन मैच हो जाए, वो इसलिए क्योंकि इसने इसको अप्रॉक्सीमेट किया है। ज़रूरी नहीं कि हम वही अप्रॉक्सीमेट कर पाएँ इसको, ठीक है ना। फिर भी चलो करने की कोशिश करता हूँ मैं। वन पॉइंट सेवन थ्री इंटू forty nine करता हूँ, कुछ ना कुछ रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। वेट, तो देखिए ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर आपके पास में है और हम इसको देखते हैं, सॉल्व करते हैं क्या सोल्यूशंस आएगा। हमारे पास कितना है, one point seven three multiplied by forty nine, okay, equals to कर दिया मैंने, कितना आ गया एटी फोर पॉइंट सेवन सेवन, ठीक है ना, एटी फोर पॉइंट सेवन सेवन। और हमें इस चीज़ को करना है डिवाइडेड बाई सिक्सटीन। सो सॉल्व करने पर कितना आ गया मेरे पास फाइव पॉइंट टू नाइन। बस, तो यहाँ पर आप इसको सॉल्व कर लीजिए, तो सेवेंटी सेवन अपॉन ट्वेल्व minus five point two nine. अब सेवेंटी सेवन बाई ट्वेल्व को सॉल्व कर लेते हैं। सेवेंटी सेवन बाई ट्वेल्व को भी हम सॉल्व कर लेते हैं। देखिए seventy seven divide by twelve equals to कितना आ गया, सिक्स पॉइंट फोर वन। तो आंसर है six point four one minus five point two nine. तो मैं सॉल्व कर देता हूँ, six point four one minus five point two nine, six point four one minus five point two nine equals to आ रहा है हमारे पास one point one two, one point one two. देख लेते हैं कि ये आंसर मैच कर रहा कि नहीं कर रहा। मेरा अप्रॉक्सीमेट आंसर कितना आ रहा है, वन पॉइंट वन टू। अब इनका आंसर देखिए सिक्सटी सेवन अपॉन सिक्सटी है, तो इसको भी देखते हैं हम लोग। Sixty seven divided by sixty, six zero, answer किया वन पॉइंट वन वन, तो ज़्यादा फर्क नहीं है, वन पॉइंट वन वन। इससे साबित होता है कि आप लोग का आंसर अगर आप यहाँ तक भी छोड़ करके आ रहे हो ना, तो बस पॉइंट फाइव काटने की गुंजाइश है। और मैं कहूँगा भी कि अगर आपके पास वक्त कम हो तो आप लोग इसको सॉल्व मत करना, क्योंकि जीरो पॉइंट फाइव कमाने के चक्कर में तीन नंबर का क्वेश्चन छोड़ के आ जाओ, ये तो बेवकूफ़ी हुई, ठीक है ना। तो इसलिए आप लोग यहीं तक इसको छोड़ के आ जाना। हाँ, अगर आपके पास वक्त हो तो फिर डेसिमल डिवीज़न, डेसिमल मल्टीप्लिकेशन, ये सब मजदूरी बाद में करते रहना। चलिए डन, आ गया समझ में अच्छे से?
Yes sir.
ओके, और कौन सा क्वेश्चन बताऊं?
Twenty four.
Twenty four, twenty seven done. Then now question number twenty four आ जाओ भाई, कहाँ है ट्वेंटी सेवन? ट्वेंटी फोर पीछे होगा, ये लो। Okay, question number twenty four. With his friend Siddharth visited a park. He sat behind a tree next to a lovely lamp post AB. His friend estimated that approximate distance between the lamp post foot and the tree was seven meter. उसने देखा कि अप्रॉक्सीमेट डिस्टेंस जो है लैम्प पोस्ट फुट और ट्री के बीच की सात मीटर है। आ जाओ भाई, तो डायग्राम बना हुआ है बड़ा प्यारा सा। ये जो डिस्टेंस है ये कितने मीटर है? सात मीटर है। Okay, seven metre. If A C plus A B equals to forty nine, A C plus A B equal to forty nine, then find the value of sec C. चलिए very simple question, A C plus A B forty nine है, <clears throat> A C plus A B equal to forty nine है। बेटा एक काम करते हैं अपन, ए बी को क्या मान लेते हैं अपन, एक्स मान लेते हैं। ए बी को हम क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। So we have what, A C plus X equal to forty nine. Naman clear हो रहा है?
A C plus X equal to forty nine, तो यहाँ से ए सी की वैल्यू कितनी निकलेगी शाश्वत बोलो? A C equal to forty nine minus X, ठीक है ना। तो ए सी की वैल्यू यहाँ से कितनी निकलेगी बेटा? यहाँ से ए सी की वैल्यू निकलेगी फोर्टी नाइन माइनस एक्स। बोलो समझ में आया इतना पार्ट की नहीं आया?
Yes sir.
<clears throat> देखो फिर से एक बार बताता हूँ। देखो नीचे वाला कितना दिया फुट? सात मीटर, वेरी सिंपल। अगला क्या दिया है कि इसका और इसका सम फोर्टी नाइन है, ए सी और ए बी। ए सी ये दिख रहा है बड़ा सा, इधर वाला ए सी है और ये परपेंडिकुलर ए बी है। तो A C plus A B equal to forty nine है, तो A C plus X equal to forty nine, तो A C equal to forty nine minus X. बोलो इतना क्लियर है कि नहीं है?
Yes sir.
Okay, लगा दो पाइथागोरस थ्योरम, आ गया आंसर। तो पाइथागोरस थ्योरम से ए सी का square equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। लियो भाई, ए सी कितना है? फोर्टी नाइन माइनस एक्स है, whole square equal to A B कितना है? ए बी है सेवन, ए बी है एक्स,
मत करना।
ए बी है कितना? एक्स। बेटा रिकॉर्डेड लेक्चर है, शांत बैठो, तो म्यूट करके बात करो। ए बी है एक्स और ये अपने पास कितना है? बी सी कितना अपने पास में? बी सी अपने पास में है सेवन, तो सेवन का स्क्वायर। चलो अब <clears throat> हम क्या कर सकते हैं, अब इसके बाद इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं किस तरीके से सिंप्लीफाई किया गया है। यस, ये देखिए, सो जो हमने किया है उसी को बस इसने सिंप्लीफाई कर दिया है। A B square plus seven का square forty nine equal to A C का स्क्वायर। तो आप लोग कर लेंगे कि मैं इसको सिंप्लीफाई करूं, बताओ।
कर लेंगे।
हाँ
कर दीजिए सर।
क्या बोल रहे हो, बोलो आदर्श,
नहीं कर लेंगे सर।
कर लोगे? हाँ सिंपल है ना, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दो, तो ये कितना हो जाएगा, फोर्टी नाइन का स्क्वायर प्लस एक्स का square minus two A B minus ninety eight X equal to X square plus forty nine. X square से एक्स स्क्वायर कैंसिल कर लेना। अब इधर उधर लाके सॉल्व कर लोगे कि नहीं कर पाओगे?
Yes sir.
<clears throat> चलो अगला डाउट बताओ, नेक्स्ट डाउट बोलो।
Twenty nine.
Twenty nine, 29 देखिए। <clears throat> Let A B C be the vertices of a triangle ABC. The median AD from the beats, uh, B meets D. Find the coordinate of the point P on AD such that AP upon PD equals to 2 ratio 1. भाई AP upon PD equals to 2 ratio 1. समझो इस क्वेश्चन को अच्छे से।
Yes sir.
तो पहले क्या है, हमें एक ट्रायंगल दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 29। ये, ये हमें एक ट्रायंगल दिया गया है जिसके हमको तीन वर्टेक्स दिए गए हैं, एक है ए, एक है बी और एक है सी, ये दिया गया है। <clears throat> अब कह रहा है कि सबसे कह रहा है कि यहाँ पर एडी निकालो, और एडी क्या है, मीडियन है। एडी क्या है, मीडियन। तो डी पॉइंट कैसे निकलेगा, मिड पॉइंट फॉर्मूले से।
Yes sir.
तो मिड पॉइंट फार्मूला क्या होता है, X one plus X two by two, X one plus X two by two.
X two upon
तो यूज़ करके एक्स वन कितना है, six plus one upon two, बोले तो कितना आ गया बोलो, सेवन बाई टू, और पाँच और चार कितना हुआ नौ, तो कितना हो गया नाइन बाई टू। अब देखो, अब कह रहा है कि एक जो पॉइंट पी है वो ए डी को टू रेशियो वन में तोड़ रहा है, ए डी को टू रेशियो वन में ब्रेक कर रहा है, मतलब दो हिस्से ऊपर और एक हिस्से नीचे। तो ये अपने पास में है ए डी। तो यहाँ पर कोई पॉइंट ले लो जो हमको फाइंड करना है, जिसका पॉइंट है पी, और ये किस रेशियो में तोड़ रहा है, टू रेशियो वन। तो भैया आपको ए भी पता है, आपको डी भी पता है, और आपको अब ये पॉइंट पी निकालना है तो आपको सेक्शन फार्मूला भी पता है। क्या होता है section formula, M one X two plus M two X one upon M one plus M two, ये होता है। हाँ, ये होता है एक्स का कोऑर्डिनेट, है ना। तो आओ देखते हैं कैसे लगेगा। एम वन कितना है, two, M one X two, X two कितना है, सेवन बाई टू, तो two into seven by two plus M two कितना है, वन इंटू ऊपर वाला एक्स कितना है, फोर, तो one into four divided by दोनों रेशियो का सम टू प्लस वन। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हुआ।
ओके, फिर देख लो वाई वाला, एम वन वाई टू, तो टू का मल्टीप्लाई नीचे वाले वाई के साथ, M one Y two plus M two Y one, one का मल्टीप्लाई ऊपर वाले वाई के साथ, कौन है, टू है, upon M one plus M two. अब सॉल्व कर लोगे,
यस सर।
डन। चलिए <clears throat> और बताइए कौन सा,
सर थर्टी टू वाला।
32।
हम्म थर्टी टू क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं। In the given figure A B C and D B C are two triangle. भाई साहब एक ट्रायंगल है ए बी सी, तो एक ट्रायंगल ए बी सी को आंखों में बसा लो, क्योंकि सिमिलर ट्रायंगल के क्वेश्चन को आंखों में बसाना पड़ेगा। ट्रायंगल Class 10th का सबसे टफ सेगमेंट है, थोड़ी सी मेहनत तो लगती है। तो ये ट्रायंगल हो गया ए बी सी, और दूसरा ट्रायंगल क्या है, D B C, D B C. तो दूसरा ट्रायंगल भाई साहब ये है ए बी सी और डी बी सी, डी बी सी ये वाला ट्रायंगल है, ठीक है ना। On the same base B C, A B C same base पे बन रहा है, कौन सा बेस है, ए बी सी सेम बेस पे बी सी पे बन रहा है, बिल्कुल सही बात है। और, और दोनों कहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, दोनों ओ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक ना। ए बी सी जो है, ए बी सी कहाँ पर है, ये है ए, ये है बी और ये है C. If A D intersect B C at O, sorry, अगर ए डी जो है बी सी को ओ पे इंटरसेक्ट करता है तो शो करो कि triangle A B C upon triangle D B C equal to A O upon D O. चलिए ये हमको फाइनली प्रूफ करना है और इसको प्रूफ करते हैं, मे बी कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा हमको। <clears throat> ये देखिए, ए से बी सी पर परपेंडिकुलर डालिए एम और डी से बी सी पर परपेंडिकुलर डालिए एन। आपने ए से बी सी पर परपेंडिकुलर डाला एम और डी से बी सी पर परपेंडिकुलर डाला एन, क्योंकि ये पॉइंट डी है और ये पॉइंट ए है। अब हमारे पास कितने ट्रायंगल बन चुके हैं, हमारे पास दो ट्रायंगल बन चुके हैं, ट्रायंगल ए ओ एम और डी ओ एन। ये देखो, ये है ए, ये है ओ, ये है एम और ये है डी, ये है ओ, ये है एन। देखो बहुत अच्छे से बच्चों, ये एंगल, ये एंगल इक्वल, ये 90 डिग्री भी है, ये भी 90 डिग्री है, तो क्या लग जाएगी, एंगल एंगल क्राइटेरिया, क्योंकि दो एंगल इक्वल हैं तो तीसरा तो इक्वल होना ही पड़ेगा मजबूरी में। तो दोनों एंगल से हमारे ट्रायंगल क्या हो गए, हमारे ट्रायंगल हो चुके हैं सिमिलर। और सिमिलर ट्रायंगल कौन कौन से, A O M, triangle A O M, A के जैसा कौन, डी, ओ के जैसा कौन, ओ, एम के जैसा कौन, एन। तो triangle A O M similar to triangle D O N. अब लगा दो C P S T. C P S T मतलब corresponding part of singular triangle क्या कहता है, A O upon D O equal to इधर वाले A M upon D N equal to O M upon O N. ये लगा दी हमने सी पी एस टी, ठीक।
तो यहाँ से क्या काम की चीज़ आ गई हमारे, यहाँ से हमारे काम की चीज़ आ गई कि जो A M upon D N है वो आ गई ए ओ अपॉन डी ओ के इक्वल। ये चीज़ हमारे काम में आएगी, देखना कैसे। अब हम निकालते हैं एरिया, किसका, ट्रायंगल ए बी सी का एरिया। ये ए है, ये बी है और ये कहाँ है, सी कहाँ है, ये बैठा है ट्रायंगल ए बी सी। तो ट्रायंगल ए बी सी का एरिया, बेस क्या है बी सी, हाइट क्या है ए एम। तो वन अपॉन टू बेस है बी सी, हाइट है ए एम। दूसरा देखो, दूसरा ट्रायंगल कौन सा था, D B C, D B C, मज़ेदार ट्रायंगल। ये देखो डी बी सी, इसको रेड कलर से दिखाता हूँ आपको मैं। ये ट्रायंगल है डी बी सी,
Yes sir.
ये देखो। तो डी बी सी ट्रायंगल में बेस कितना है बी सी, हाइट कितनी है डी एन। तो बी सी से बी सी क्या हो गया, कैंसिल। वन अपॉन टू से वन अपॉन टू क्या हो गया, कैंसिल। बच क्या गया, A M upon D N. और अभी अभी आपको पढ़ाया गया है कि A M upon D N किसके इक्वल होता है, ए ओ अपॉन डी ओ के। तो यही प्रूफ करना था ना, हैंस प्रूव्ड। ले लो स्क्रीनशॉट बेटा, समझ में आ गया ना, क्लियर है ना। चलिए और बताओ कौन सा क्वेश्चन नहीं बचा, कौन कौन सा क्वेश्चन नहीं बना,
कि और वाला।
इसी के और वाला।
देखो जरा।
चलिए, prove that the line segment joining the midpoint of the side of a triangle from four triangle each of which is similar to original triangle. Prove that the line segment joining the midpoint of the sides of a triangle form four triangle. देखो भाई साहब, कह रहा है कि कोई आपके पास ट्रायंगल है, उन ट्रायंगल की तीनों साइड का मिड पॉइंट ले लो। ये ट्रायंगल है ए, ये ट्रायंगल है बी, ये ट्रायंगल है सी। यहाँ पे इसका मिड पॉइंट ले लो डी, इसका मिड पॉइंट ले लो ई, इसका मिड पॉइंट ले लो एफ। तो कह रहा prove that the line segment joining the mid point, ये मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाले लाइन सेगमेंट, तो एक इसको ज्वाइन करो और एक इसको ज्वाइन करो और एक इसको ज्वाइन करो। तो आपको क्या प्रूफ करना है, आपको ये प्रूफ करना है कि ये चारों ट्रायंगल आपस में सिमिलर होते हैं। चारों ट्रायंगल आपस में क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं। Very simple, very simple, very simple. चलो कैसे, इसमें नाइन्थ क्लास की मिड पॉइंट थ्योरम की प्रॉपर्टी लगती है और बड़े आराम से ये प्रूव हो जाएगा, ठीक ना। नाइन्थ क्लास की मिड पॉइंट थ्योरम की प्रॉपर्टी लगाते हैं। आइए इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ। ये हमारे पास में मैंने एक ट्रायंगल बनाया, ओके, ये एंगल ए है, ये बी है और ये सी है। ये मिड पॉइंट है, ये मिड पॉइंट है। तो मिड पॉइंट को ज्वाइन करने पर हमने क्या पढ़ा था कि मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाली जो लाइन होती है वो इसके पैरेलल होती है बेस लाइन के। मतलब यदि ये एंगल x है और ये एंगल y है तो ये एंगल भी होगा x और ये एंगल भी होगा y। Okay बच्चों, देखिए नेक्स्ट देखिए, तो ये एंगल x हो गया, ये एंगल अपना y हो गया। अब देखिए आगे ये एंगल कितना, तो मतलब ये चीज़ जो है ये इसके क्या हो गई, पैरेलल, ठीक है ना। अब अगला पॉइंट देखिए, यहाँ से इसका मिड पॉइंट ये है, ठीक है। अगला देखिए, अगला मिड पॉइंट ये ले लीजिए, तो ये देखिए अब इसमें क्या रूल होता है, <clears throat> ये साइड के पैरेलल होगी ये वाली साइड। तो अगर ये एंगल y है तो ये वाला एंगल भी कितना होगा, y होगा, ठीक है ना, क्योंकि ये एंगल y है तो ये वाला एंगल भी कितना होगा, y होगा। अगला देखते हैं, अगला मिड पॉइंट बनाइए। ये देखिए तीसरी साइड, ये मिड पॉइंट को ज्वाइन कर दीजिए, यस। तो इसमें क्या रूल लगेगा, देखिए ये एंगल x है तो ये एंगल भी कितना होगा, x होगा। तो अब आपके पास तीनों ट्रायंगल बन चुके हैं। देखिए हाँ, अब हमारे पास ये एंगल था, मान लो इसका नाम है z ले लेते हैं, इसका नाम क्या ले लेते हैं, z। तो आपको पता है x plus y plus z equal to कितने डिग्री, 180 डिग्री। चलो तो हम देखते हैं, x है y है तो मजबूरी में इसको क्या होना पड़ेगा, z। ये x है ये y है तो मजबूरी में क्या होना पड़ेगा, z। बोलो आ गया समझ में, क्लियर है। तो इस तरीके से हमारे पास ये जो ट्रायंगल्स बन रहे हैं, ये ट्रायंगल। अब एक चीज़ और देखो, ये जो लाइन है, ये जो लाइन आ रही है, ये लाइन इसके पैरेलल है, ये लाइन इसके पैरेलल है, तो ये अपोजिट एंगल बन रहा है। तो ये एंगल x है तो अल्टरनेट इंटीरियर से ये भी कितना होगा, x। अच्छा ये y बन रहा है तो अल्टरनेट इंटीरियर से ये भी कितना होगा, y। और अगर ये x है और ये y है तो ये कितना होगा, z। देखो तीनों ट्रायंगल में क्या एंगल अलग अलग है कि सबके सेम बन रहे हैं, सेम बन रहे हैं। इसका मतलब ये ट्रायंगल क्या होंगे, सबके सब सिमिलर होंगे। सो बाई ए ए प्रॉपर्टी, अब आप अलग अलग एंगल को लेते जाओ, अलग अलग ट्रायंगल को लेते जाओ, इनका नाम दे दो, इसका नाम दे दो डी, इसका नाम दे दो ई, इसका नाम दे दो एफ। तो जितने भी ट्रायंगल हैं वो सब ए ए प्रॉपर्टी से क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे। अब इसको लिखने का तरीका शायद इसमें सोल्यूशन में देख लीजिए और उस सोल्यूशन के हिसाब से आप लिख दीजिए। कौन सा क्वेश्चन था ये, और वाला, हाँ।
ये लो, तो इसमें क्या किया गया भाई, तो वही किया गया है, देख लीजिए, है ना, जो मैंने किया है उसी को लिख दिया है इसने बड़े खतरनाक तरीके से। तो आप डायग्राम बनाइए, अलग अलग लिख दीजिए कि ये पैरेलल है, ये पैरेलल है, हो गया, करते जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कर लोगे बोलो।
Yes sir.
तो लिखना है बस उसमें, मतलब खतरनाक तरीके से आपको लिखना है। डन।
Done.
और बताओ, और क्या बताना है? Any more question guys?
Thirty five को और वाला।
35 का और वाला। Okay, after calculating the zeros of the quadratic polynomial this verify the relationship between the them coefficient. So simple question. सबसे पहले यहाँ पर इसको इक्वेशन को आप मेन इक्वेशन से कंपेयर करना है, a x square plus b x plus c से अपन इसको कंपेयर करेंगे, ठीक है ना। <clears throat> यस, ये देखिए, सो हमारे पास गिवन पॉलिनोमियल है p x equal to a a b x square plus b square minus a c into x और माइनस कितना बी सी। तो मैं आपके लिए जानबूझ करके अब मैं जिससे कंपेयर करता हूँ, मैं वो इक्वेशन लिख रहा हूँ p x equal to capital A x square plus capital B x plus capital C. अरे सर आपने इस बार सारे कैपिटल क्यों ले लिए? क्योंकि क्वेश्चन में स्मॉल इन्वॉल्व है, इसलिए आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए मैंने कैपिटल ले लिए। तो कंपैरिजन करो कोफिशिएंट का, तो कैपिटल ए इक्वल टू कितना है, small a b, capital B कितना है, B square minus a c, कुछ बोल रहे हो,
नहीं बता। मैं यही बोल रहा था।
और कैपिटल सी कितना है बेटा, minus b c. Okay, now अब कह रहा है इनमें रिलेशनशिप दिखानी, तो पहली रिलेशनशिप होती है क्या, alpha plus beta and alpha plus beta होती है माइनस बी अपॉन ए। तो यहाँ पे माइनस लगाया, बी की वैल्यू फिलहाल कितनी है, b square minus a c upon a b, minus sign का मल्टीप्लाई कर दो, minus a c plus a c हो गया, ये पहला आ गया। दूसरा रिलेशन अल्फा इंटू बीटा कितना आ जाएगा, सी अपॉन ए, तो सी की जगह कौन खेल रहा है, बी सी माइनस का, और ए की जगह कौन खेल रहा है, ए बी, तो बी से बी कैंसिल कितना हो गया, माइनस सी अपॉन ए। अब हमको बनाना है इक्वेशन, क्या बनाना है, इक्वेशन बनाना है।
इक्वेशन।
तो ये चीज़ तो हो गई है, सॉरी इक्वेशन नहीं बनाना है, ये हमको वेरीफाई करना है। तो एक तो हमने निकाल लिया alpha beta, alpha plus beta, alpha into beta. अब देखो, अब इसको अपन को सिंप्लीफाई करके दिखाना है कि ये बात सही है कि गलत है। तो हमारे पास इक्वेशन क्या है, हमारे पास इक्वेशन है a b x square plus b square x minus a c x minus b c. तो क्या कॉमन आ रहा है,
P S.
देखो ये जो इक्वेशन था इसको आपने खोल लिया, डर मत जाना, इसको खोल लिया आपने। तो पहले वाले से क्या कॉमन आ रहा है, बी एक्स, तो अंदर क्या बच गया, ए एक्स प्लस बी। फिर क्या कॉमन आ रहा है, माइनस सी, तो अंदर क्या बच गया, ए एक्स प्लस बी। तो ए एक्स प्लस बी पूरे से कॉमन ले लिया तो बच क्या गया, B x minus C, A x plus B, B x minus C. Now for finding the zeros put P x equal to zero, तो P x equal to zero put किया आपने तो A x plus B equal to zero, B x minus C equal to zero. A x plus B equal to zero put करने पर हमारे पास कितना आया, x equal to minus B upon A, और दूसरा C x B x minus C equal to zero put करने पर x equal to C upon B. दो चीज़ें आ चुकी हैं। Now sum of the zeros निकालना है तो क्या आएगा, दोनों को ऐड कर दो, ये दोनों जीरोस को, तो C upon B plus minus B upon A solve किया, एलसीएम कितना आ गया, ए बी, ए इधर जाएगा बी इधर जाएगा, आंसर हो गया A C minus B square. चलो चेक करते हैं, हमने सम निकाला था, ऊपर निकाला था सम, कहाँ पर, ए यहाँ पर। चलो थोड़ा सा स्क्रीन को उठाता हूँ, देखता हूँ क्या सेम टू सेम आया है। यस, बिल्कुल सेम टू सेम आया है, A C minus B square upon A B. Okay, मतलब वेरीफाई हो गया। क्या हो गया, वेरीफाई। अब इसके बाद देखते हैं प्रोडक्ट, तो हमारे रूट्स कितने आए हैं, ये आए हैं, इन दोनों का प्रोडक्ट कर दो, तो प्रोडक्ट करने पर कितना आएगा, अल्फा इंटू बीटा कर दिया, तो प्रोडक्ट करने पर सी अपॉन बी और minus B upon A, B से बी कैंसिल, आंसर कितना आ गया, माइनस सी अपॉन ए। अब चेक करते हैं कि ऊपर हमारा माइनस सी अपॉन ए आया था क्या,
Yes sir.
देखो ये देखो ये बैठा हुआ product minus C upon A, तो बिल्कुल वेरीफाई हो चुका है। इस तरीके से दिस रिलेशन इज वेरीफाइड। बोलो डन।
Hmm.
अच्छा, अब यहाँ पर आपकी मर्जी है कि पहले आप रूट्स निकालें या पहले अल्फा प्लस बीटा कर दें। जनरली जब मैंने क्लास में करवाया था तो पहले मैं रूट्स निकलवाता था, उसके बाद मैं रिलेशनशिप निकलवाता था। यहाँ पर इन लोगों ने पहले alpha plus beta alpha into beta कर दिया है, बाद में रूट्स निकाल के उनको मल्टीप्लाई किया, ऐड किया। तो ये आपके ऊपर है कि आपको पहले क्या करना है। डन।
Yes.
और बताओ।
Thirty four वाला।
Thirty four, okay, thirty four, thirty four. PQ and Q are the tangent of the circle in the given figure with center O, P and R respectively. Find the value x. Okay भाई साहब, x की वैल्यू फाइंड करनी है। चलो मिला दो भाई, टिक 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 टिक। बोलो, पता है ना पचास दो पार्ट में कटता है, पच्चीस में और पच्चीस में, याद आया कि नहीं आया?
हाँ।
हाँ, तो ये वाला एंगल नीचे वाला कितना ट्वेंटी फाइव होगा कि नहीं होगा?
यस सर।
हाँ, ये वाला एंगल कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। क्लियर है?
हाँ।
Okay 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 okay. ये वाला एंगल हमारा ट्वेंटी फाइव हो गया। हमसे कह रहा find the value of x.
एक्स वाला एंगल कौन सा है? ये तो पूरा का पूरा यहाँ से 90 डिग्री हो जाएगा। फिर एक्स में फाइंड क्या करना है? एक्स आई थिंक ये वाला एंगल होगा, बाहर वाला। एक्स यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि ध्यान से देखो जूम करके अगर आप पूरा का पूरा एक्स लेते हो यहाँ से लेकर के यहाँ तक, तो ये पूरा का पूरा जो एक्स होता है ये कितने डिग्री होता है? 90 डिग्री होता है, बिकॉज ये हो गई रेडियस। चलो खैर कोई बात नहीं। अब देखिए ध्यान से, मैं इसको यदि इससे मिला देता हूँ, देखो जी, यदि मैं इसको इससे मिला देता हूँ तो ये क्या है? रेडियस। ये भी क्या है? रेडियस। अगर ये 20 है तो ये कितना होगा?
ट्वेंटी।
20, बिल्कुल सही, ठीक है ना। ये 20 है तो ये भी 20 होगा, कोई दिक्कत नहीं इस बात पे। चलो ये हो गया 20, ये भी हो गया 20 हमारे पास में, और ये 25 हो चुका है हमारे पास में, ये 20 हो चुका है। तो ये वाला एंगल हमारे पास में कितना होगा? देखिए टोटल एंगल का सम कितना होता है? 180। कितना होता है? 180। तो 180 माइनस फोर्टी हो जाएगा। अब देखो एक चीज़, हमारे पास ईमानदारी से ये भी 20 बनेगा और ये भी हमारे पास कितना बनेगा?
हाँ। ट्वेंटी।
20 बनेगा, ठीक ना, क्योंकि ये सब सिमिलर कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो ये 20 बन गया, ये 20 बन गया। अब प्रॉब्लम ये आ रही कि भाई साहब ये पूछ कौन सा एंगल रहा है, तो ये तो 20 बन चुका है, मेरे ख्याल से ये बाहर वाला एंगल पूछ रहा होगा, ये वाला एंगल।
सर बाहर वाला।
हाँ, अब देखिए आपको सबको पता है कि ये होती रेडियस और ये होती टेंजेंट, और रेडियस और टेंजेंट के बीच का एंगल कितने डिग्री होता है? 90, जिसमें से 20 कट लिया, तो कट लिया अगर 20 तो बोलो बाहर वाला कितना बचा?
सेवेंटी।
70। तो मेरे ख्याल से इसका आंसर 70 डिग्री इसको देना चाहिए एक्स का। चलो देखते हैं, तो क्वेश्चन नंबर कौन सा था भाई ये? 34 का आंसर देखेंगे। 34 का आंसर 45 बता रहा है, एक मिनट, 34 का आंसर 45 डिग्री, ये कोई अलग क्वेश्चन की बात हो रही है भाई। देखिए एक कंसेप्ट इसमें लग गया है, ये हम लोगों ने यहाँ पे एक गड़बड़ी कर दी है। क्या गड़बड़ी करी है देखिए, गड़बड़ी ये करी है कि मैंने बिना प्रूफ करे मैंने इसको इसके कॉन्ग्रुएंट मान लिया, इस वजह से ये गलती हो रही है। तो हमें इसको इसके कॉन्ग्रुएंट नहीं मानना है, हमें इसको इसके कॉन्ग्रुएंट नहीं मानना है, थोड़ा सा इसको हमको सॉल्व करना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन इसलिए ये इस तरीके का परेशान कर रहा हम लोग को, क्योंकि हमने यहाँ पर इसको नीचे वाले को ऊपर वाले के इक्वल मान लिया है। एक बार फिर से इसको सही तरीके से करते हैं तो फिर आपको मैं समझाता हूँ कि ये कैसे होगा।
एंगल जो निकाला गया है angle X, OPT is equal to 90, तो एक्स एंगल जो है वो वही वाला एंगल है जिसकी हम बात कर रहे हैं। इतना एंगल एक्स है, ये एंगल एक्स है, ये वाला,
हाँ।
ठीक, ये एंगल एक्स है। चलिए अब सॉल्व करते हैं इसको। अब एक प्रॉपर्टी होती है कि प्रॉपर्टी ये होती है कि किसी टेंजेंट से अगर बनाते हो तो ये एंगल का और ये एंगल का सम कितने डिग्री होता है, 180 डिग्री। तो अगर ये 50 है तो ये कितना होगा, 130। बोलिए होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
क्योंकि भाई इसका और इसका सम कितना होता है, 180 degree. Angle S plus angle Q equals to 180 हुआ करता है, तो एंगल एस इक्वल टू कितना हो जाएगा,
One eighty
130, one eighty minus one eighty minus कितना, 50, that is equal to 130। सही है ना?
Yes sir.
चलो ठीक है, ओके। अब आगे बढ़ाते हैं इस कार्यक्रम को। भाई यहाँ से ये तो हो चुका है 130। यदि मैं इस लाइन को ज्वाइन कर देता हूँ और यहाँ तक ले जाता हूँ, ठीक,
पच्चीस पचहत्तर।
देखिए 130 है तो ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, हम्म, कुछ तो प्रॉब्लम है इस डायग्राम में। ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है। अगर इस तरीके से किया जाए तो ये 20 20 हो जाएगा, क्योंकि ये 20 है तो सामने वाला 20 होना चाहिए, बट 20 तो नहीं हो रहा है। चलो सोल्यूशन में देखते हैं। तो सबसे पहले हमने 130 निकाल लिया, बिल्कुल सही बात है। अगर हमारे पास एंगल कितना आ चुका है, 130। अब नाइन्थ क्लास की प्रॉपर्टी है कि ये जो एंगल होता है इसका रिफ्लेक्स एंगल ये वाला हुआ करता है। यस, ये नाइन्थ क्लास की प्रॉपर्टी है।
हम्म मैं भी पढ़
इस एंगल का रिफ्लेक्स एंगल जो होता है ये वाला हुआ करता है। तो 130 का रिफ्लेक्स एंगल निकाल लो, तो 360 माइनस 130,
टू थर्टी
ठीक है ना, 360 माइनस 230। जानते हो ये क्यों हो रहा है ऐसा क्वेश्चन? एक्चुअली ये इसका सेंटर नहीं होगा, हम जैसे इसको सेंटर मान बैठे हैं ना ये चीज़, तो ये चीज़ इसका सेंटर नहीं होगी, मतलब डायग्राम पूरा उस तरीके से क्लियर बना नहीं है, भले इन लोगों ने बना दिया है बट ओ तो लिखा हुआ है यार, डाउटफुल सिचुएशन है यार, समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है। चलो खैर अब देखते हैं। तो बच्चों ये 130 आ गया था, 130 का रिफ्लेक्स एंगल ये बनेगा और 130 का रिफ्लेक्स एंगल कितना आ जाएगा भाई, सॉल्व कर लो, 360 में से 130 माइनस कर दो तो 0, 6 में से 3 गए 3, 230 डिग्री।
तो 230 डिग्री जो है ये रिफ्लेक्स एंगल आ गया, angle R O P, angle R O P ये आ गया 230 डिग्री। ओके, अब देखो जी ये 230 है और ये एंगल भी आधा आधा बटेगा, तो 230 का हाफ हाफ कर दो, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, मतलब ऊपर कटेगा 115 डिग्री और नीचे भी कटेगा 115 डिग्री। ठीक है, ऊपर कट गया 115 डिग्री और नीचे भी कट जाएगा 115 डिग्री, सो हाफ हाफ ऊपर नीचे एंगल कट जाएगा। ठीक है, अब देखिए O R equal to O S, तो R S O equal to O R S equal to इतना, तो भाई मैंने भी तो यही किया था ना।
यस सर। वही।
हम्म, तो ये साइड इस साइड के इक्वल है, तो फिर बीस बीस चालीस हो रहा है, ये क्या बात हो गई। Angle R S O equal to O R S, angle R S O equal to O R S, मतलब नीचे वाला एंगल बड़ा हो जाएगा इसका मतलब। हम्म, चलिए देखते हैं। तो यहाँ से ये वाला एंगल 20 है, तो ये वाला एंगल कितना हो गया 20, और टोटल ये कितना था 130 था, तो 130 में से 20 कट गया तो ये कितना हो जाएगा 110। देखो नीचे वाले ट्रायंगल की कोई गारंटी नहीं है, हम 20 यहाँ तो ले लिए हैं वो लीगल है, मगर यहाँ पर 20 मान रहे थे वो इलीगल है, ये मिस्टेक हो गई हम लोगों से। तो ये ऊपर वाला 20 है, चलो ठीक है, बट टोटल एंगल कितना था 130, तो 130 में से 20 कट करके नीचे कितना बचेगा 110 बचेगा। हम्म, तो नीचे जो एंगल बचेगा 110 बचेगा। देखिए तो O R S equal to कितना हो गया 20, तो now angle R O S, R O S कहाँ पे बन रहा है आर ओ एस, कैसे निकलेगा देखो 20 और 20 कितना हो गया 40, और 40 कितना गया 180 में से, तो ये कितना हो गया 140, 140 हो गया ये वाला एंगल, तो ये वाला एंगल कितना हो गया 140 डिग्री। ठीक है, ओके।
Yes sir.
अब अब देखिए हमें जो दूसरा एंगल आगे पता करना है, हमें पता करना है P O S, angle P O S कैसे पता करेंगे, ये वाला पार्ट 140 है और ये वाला पार्ट हमारे पास कितना है 230 है, तो 230 प्लस 140 3 7 0,
Sir minus होगा।
अरे दुर्घटना कैसे हो रही है, माइनस क्यों करवा रहे हो भाई?
सर उस साइड एंगल
इधर का एंगल 230 है और इधर का एंगल आप 140 बना रहे हो तो 370, और जबकि 360 से ज़्यादा कुछ हो नहीं सकता है। ये एंगल 370 आ रहा है, ऐसा तो कुछ हो ही नहीं सकता है। इधर वाला एंगल अगर 230 है, 230 माइनस 140 किया गया है, reflex P O S equal to reflex of R O P. चलिए इसमें मेरे को थोड़ा टाइम दीजिए, ये इसको मैं एग्जैक्ट डायग्राम बना के मैं आपको करके दूंगा, ठीक है बच्चों?
Yes sir. Yes sir.
हाँ, ये इतना आसान से नहीं हल हो रहा है, इसमें थोड़ा सा मेरे को वक्त चाहिए है और कंसंट्रेशन मोड में करने का मेरे को वक्त चाहिए है। ऐसे यहाँ क्लास में अभी कराना इसको टाइम की खराबी होगी। तो अभी अगला क्वेश्चन कराते हैं। So question number 34 challenging question है, अच्छी अच्छा आया है, देखते हैं इसको क्या है ये। क्वेश्चन नंबर 34 के बाद कौन सा डाउट है?
Sir thirty six वाला सब केस स्टडी।
36, 36 छोड़ दिया पूरा का पूरा देखते ही,
हैविंग ये सर लेकिन सर ना नहीं।
क्यों? हाँ देखो, find the area of the triangle O H K, O H K कह रहा है कि ट्रायंगल ओ एच के का एरिया फाइंड कर दो। भाई पहले ओ एच के बना तो लो। 36 क्वेश्चन बनाना पड़ेगा आपको अपने से ड्रॉ करके। हम्म, तो find the area of the triangle O H K, तो पहले आपको इसमें ओ एच के बनाना पड़ेगा। कैसे बनेगा देखो, ये ड्रॉ कर दिया, ये ओ एच के है। अब पैराबोला हमारे पास क्या है, y equal to thirty six minus x square, ये इक्वेशन दी गई है, y equal to thirty six minus x square. भाई देखो गजब इसमें मेहनत करनी पड़ेगी, ध्यान से सुनो इसमें कैसे करना पड़ेगा। y equal to thirty six minus x square. बच्चों जब आप एक्स एक्सेस पे आते हो तो एक्स एक्सेस पे y की वैल्यू क्या होती है, जीरो।
जीरो।
एक्स एक्सेस पे y की वैल्यू जीरो, तो y की वैल्यू जीरो रख दोगे तो thirty six minus x square equal to zero, तो x square equal to thirty six मतलब x equal to plus minus six. तो एक आएगा यहाँ पर पॉइंट छः, तो एक पॉइंट बन गया छः कॉमा जीरो और दूसरा पॉइंट बन जाएगा माइनस सिक्स कॉमा जीरो। अब क्या निकालनी है, हाइट।
हाइट निकालनी है। ओके, तो ये कौन सा एक्सेस है, वाई एक्सेस है। तो यहाँ पे y की वैल्यू जीरो डाल दो, तो y की वैल्यू जीरो, सॉरी यहाँ y access है तो y access में x zero होता है, तो x की वैल्यू जीरो डाल दीजिए यहाँ पे। तो देखिए y equal to thirty six minus zero का स्क्वायर, तो y equal to कितना आ गया, थर्टी सिक्स। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, ये बहुत दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन है ये। देखिए क्या था, आपको पैराबोला की इक्वेशन दी गई थी, गोली मारो जो इक्वेशन दी गई थी वो अपन ने लिख लिया। एक पॉइंट कहाँ पर है, एक्स एक्सेस पर है, तो एक्स एक्सेस के लिए क्या पुट कर दो, वाई जीरो पुट कर दो। और एक पॉइंट आपका एक्स एक्सेस पर है, एक्स एक्सेस के लिए क्या पुट कर दो, वाई एक्स, वाई एक्सेस के लिए क्या पुट कर दो, एक्स जीरो कर दो। तो वाई के लिए आपने एक्स जीरो किया तो एक्स की वाई की वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी सिक्स। अब एरिया निकालना है तो so simple, area of the triangle कितना होता है, one upon two base into height. तो बेस कितना निकल गया यहाँ का, छः, हाइट कितनी निकाल लिया आपने, थर्टी सिक्स। तो लियो काट दो भाई तीन से, तो answer thirty six into three, answer one hundred eight. तो पहला आंसर आएगा वन हंड्रेड एट। ये देखो बिल्कुल सही, बोलो डन कर लोगे, कोई कोई दिक्कत है क्या?
No sir.
ठीक है देखिए हाँ इसमें बी वाला part, find the non zero value x for which a equal to zero. कह रहा है कि नॉन जीरो वैल्यू निकालो जिसमें कि ए की वैल्यू जीरो हो जाए। Find the non zero value of x for which a equal to zero. तो ए क्या है, ए आपका रेक्टेंगल का एरिया है, ठीक है ना, ए आपका रेक्टेंगल का एरिया है। और रेक्टेंगल का एरिया आप किस तरीके से निकालेंगे, देखिए रेक्टेंगल का एरिया होता है length into breadth, length into breadth. तो लेंथ यहाँ पे है पी क्यू, लेंथ आपने बना ली है क्या, पी क्यू, और ब्रेड्थ आपने बना ली है पी एस। अब समझो बच्चों पी क्यू और पी एस से कैसे निकलेगा। अगर यहाँ तक की डिस्टेंस एक्स है, यहाँ तक की डिस्टेंस एक्स है, तो ये भी कितनी होगी, एक्स। तो एक्स प्लस एक्स कितना हो गया, टू एक्स। तो लेंथ इक्वल टू हो गई कितनी, टू एक्स। और इस पॉइंट को अगर आप एक्स कॉमा वाई मान रहे हो तो ये हाइट कितनी हो जाएगी, वाई। तो length into breadth area equal to कितना हो जाएगा, टू एक्स इंटू वाई। तो यहाँ पर हमारे पास जो एरिया आया वो कितना आया रेक्टेंगल का, टू वाई इंटू एक्स। ठीक है, तो टू वाई की वैल्यू कितनी है, thirty six minus x square into कितना, एक्स।
ठीक है, अब मल्टीप्लाई कर दीजिए यहाँ पे x का, तो कितना हो जाएगा seventy two x minus two x cube. अब कह रहा है कि x इक्वल टू थ्री पर एरिया कितना होगा, तो x इक्वल टू थ्री पर एरिया निकालने के लिए x की वैल्यू थ्री रख दीजिए, तो seventy two into three minus two into three का क्यूब, आंसर आ गया कितना वन सिक्सटी टू। दूसरा कह रहा है कि बताइए एरिया कब जीरो होगा, तो एरिया आपने कितना निकाला है seventy two x minus two x cube equal to zero कर दो, तो two x cube equal to कितना हो जाएगा seventy two x, x square equal to thirty six, x equal to plus minus six. तीसरा पार्ट जो इसमें पूछा गया, तीसरा पार्ट वो है find the length of segment H K. देखो भाई, तो बहुत सिंपल काम है ये तो, इसकी वैल्यू पता है आपको सिक्स कॉमा जीरो और इसकी वैल्यू पता है आपको जीरो कॉमा थर्टी सिक्स, तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दीजिए, under root x two minus x one square y two minus y one square, आपके पास ये भी आ जाएगा। तो क्वेश्चन पेपर को देख के लग रहा है कि आप इस, इस क्वेश्चन को जल्दबाजी में ना करें, इस क्वेश्चन को आप पूरा टाइम दें। अगर आप जल्दबाजी में इस क्वेश्चन को करे होंगे तो ये क्वेश्चन आपसे कभी नहीं बना होगा। बहुत आराम से इस क्वेश्चन को करने की ज़रूरत है। है सरल, बट जल्दबाजी में आपका ये गलत होगा पक्के से, क्योंकि बहुत कंसेप्टफुल क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा कंसेप्ट है इसमें, गहराई से क्वेश्चन गया हुआ है। सारे डन हो गए, क्लियर?
नहीं अभी तो पूरा।
तो ठीक है, अब इसको नेक्स्ट क्लास में और करेंगे जो बचे हुए हैं, ठीक है ना,
यस सर।
क्योंकि अब दिमाग की भी एक लिमिट होती है भाई, वो कब तक झेल सकता है। अब वो चीज़ें अंदर घुसना दिमाग में बंद हो चुकी हैं, तो अग, अगली क्लास में अपन इसको और करेंगे।
यस।
बट मैं एक बात आपको ज़रूर कहूँगा कि अगर अभी भी जैसे मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन आपको उतना अच्छा समझ में नहीं आया होगा, तो आप इसको होमवर्क करें, घर पे जाके आराम आराम से लगाओ, फिर नहीं बनता है फिर मुझसे पूछो, ठीक ना।
यस।
ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में नहीं आया अभी, अच्छे से पढ़ना और फिर मेरे से एक बार इसको करवाना। और जितने क्वेश्चन आप लोगों ने पूछे हैं ये सर्किल वाला छोड़ के सारे क्वेश्चन को आप घर में जाके लगाइए एक बार जो नहीं बने हैं, और फिर मैं इसको बताऊंगा, ठीक है। तो कल एक बार फिर, फिर इसका हम डिस्कशन करेंगे। आज की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। Thank you so much.